IIT jee mains और jee advanced mathematics की आपको तैयारी करवाई जा रही है सेंगेज बुक के थ्रू, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। दरअसल हम किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक क्वालिटी ऑनलाइन एजुकेशन देते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स के लिए टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो आपकी बुक है, इसमें हम सेवेंथ चैप्टर hyperbola की बात करें और आज हम एक नई चीज़ पढ़ेंगे जहां पर हम बात करेंगे कि सर hyperbola की इक्वेशन उन हालातों में जब hyperbola के जो एक्सेस हैं, जो आपके you know transverse axis और कॉन्जुगेट एक्सेस होते हैं, वो अगर मान लो एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस ना होकर एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस के पैरेलल कुछ लाइंस हो तो किस तरीके से वो बिहेव करता है। I hope आपको पता है सेंगेज बुक जो है आपकी, ये पांच किताबों का कलेक्शन है, है ना। उसमें आपके coordinate geometry, calculus, vectors in three D, algebra और ट्रिग्नोमेट्री, इस तरीके से हम सारी किताबें हर एक चीज़ को डिटेल मैनर में कर रहे हैं। मैं आपसे बस ये कहना चाह रहा हूँ कि जब हम हर एक चीज़ कर रहे हैं, हर एक चीज़ प्रॉपरली कर रहे हैं, तो इसमें हम सारे कंसेप्ट्स कर ले रहे हैं, सारे इलस्ट्रेशन एग्जाम्पल्स के थ्रू उन कंसेप्ट्स को मजबूत बना ले रहे हैं, एक्सरसाइजेस के क्वेश्चंस के थ्रू हर वेराइटी का एक्सपोजर ले ले रहे हैं और एक अच्छी मजबूत तैयारी करते हुए चैप्टर को कल्मिनेट करते हैं jee advanced के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के साथ। तो कोऑर्डिनेट में जो आपका hyperbola है उसमें ये बात हम कर रहे हैं कि मान लो ये आपके एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस नहीं है, ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के पैरेलल दो लाइन्स है, मतलब आपके एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस कहीं रहे होंगे। जैसे कि मान लो सर ये आपका, ये जो है आपका वाई एक्सिस के पैरेलल एक लाइन लेट्स से यहाँ रही है ना, और इसी तरीके से मान लो सर मैं उठा लेता हूँ, ये रहा लेट्स से एक्स एक्सिस के पैरेलल एक लाइन कुछ यहाँ रही। तो टेक्निकली मान लो सर ओरिजिनली ये थे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, है ना, और ये था आपका ओरिजिन, लेकिन आपने क्या किया, एक्स एक्सिस के पैरेलल एक लाइन चुनी जो आपने क्या बनाई, जो आपने बनाई ट्रांसवर्स एक्सिस। क्या आप रिक्वायरमेंट समझ पा रहे हो? और आपने यही यहां पर किया कि आपने वाई एक्सिस के पैरेलल एक लाइन चुनी जो कि आपने क्या बनाई, जो कि हमने बनाई कॉन्जुगेट एक्सिस। तो इस बार महज फर्क बस इतना सा है कि जो, जो आपका hyperbola रहा करता था ओरिजिन को सेंटर में रखते हुए, वो बस शिफ्ट हो गया है किसी एच कॉमा के के सेंटर पर, लेकिन अभी भी इस दरमियान चीज़ें वैसी ही रहेंगी। आप सोच के देखो, क्योंकि यहाँ पर अगर ये ट्रांसवर्स एक्सिस एक्स एक्सिस हुआ करता था तो उस पर परपेंडिकुलर यानी वाई एक्सिस के पैरेलल आपकी डायरेक्ट्रिक्स रहा करती थी, तो अभी भी आपकी डायरेक्ट्रिक्स वाई एक्सिस के पैरेलल ही रहेंगी। अभी भी आपके फोकाई जैसे यहाँ पर एक्स एक्सिस पर लाई करते थे, ऐसे अब एक्स एक्सिस के पैरेलल किसी लाइन पर लाई करेंगे जो कि आपका ट्रांसवर्स एक्सिस होगा। वर्टेक्स भी वहीं आ जाएगा। तो चीज़ें बहुत ज़्यादा विशेष रूप से नहीं बदलेंगी। जैसे डिस्कशन हमने एलिप्स या पैराबोला में किया है, वैसा ही एक छोटा सा डिस्कशन यहाँ करेंगे जब हम ये बात करेंगे कि अगर उठाकर ओरिजिन से आपने एच कॉमा के पर उसे शिफ्ट कर दिया सेंटर को, बशर्ते आपने ये इंश्योर किया कि जो आपके ट्रांसवर्स एक्सिस और कॉन्जुगेट एक्सिस हैं वो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के ही पैरेलल हैं। तो किस तरह के मेजर मोटे मोटे बदलाव आते हैं वो मुझे एक छोटी सी हिंट या छोटा सा सजेशन आपको देने दीजिए कि आपको ये बात याद है कि अगर ओरिजिन पर आपका एलिप्स का hyperbola का सेंटर है तो आप क्या लिखते हो equation x square upon a square minus y square upon b square is equal to one. क्या इसी इक्वेशन को ऐसा लिखा जा सकता है एक्स माइनस जीरो का whole square upon a square minus y minus zero का whole square upon b square is equal to one. Did you get my suggestion, did you get my idea कि सर जब सेंटर था आपका ओरिजिन जीरो कॉमा जीरो पर तो आप लिखा करते थे ये इक्वेशन, तो अगर सेंटर होगा एच कॉमा के पर तो इक्वेशन में कोई खास बड़ा विशेष फर्क नहीं आना है। याद आया कुछ एलिप्स और पैराबोला से? वही बात आज हम hyperbola में करेंगे। क्या डिस्कशन आज का क्लियर है? आज का जो एजेंडा मैं सेट करना चाह रहा हूँ, जो रूपरेखा, जो प्रारूप आपके लिए तय किया जा रहा है, जो आज का सेट किया जा रहा है मूड, आई होप क्लियरली समझ आ रहा है। तो मैं फाइनल कंक्लूजन से ही आपका आज का डिस्कशन शुरू करता हूँ और ये बात आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखो कोई विशेष बदलाव नहीं हो रहा है। अगर आपका hyperbola जिसकी इक्वेशन होती थी उसे शिफ्ट यानी ट्रांसलेट किया जाए, है ना, इस तरीके से कि अब सेंटर ओरिजिन पर ना रहकर एच कॉमा के पर आ जाए, तो ये हमने सीखा है सर कर्व्स में अगर आप शिफ्ट करें उस कर्व को वही रखते हुए कुछ बदलाव, रोटेट नहीं कर रहा हूँ मैं, ट्रांसलेट कर रहा हूँ मैं, शिफ्ट कर रहा हूँ, तो रोटेट नहीं कर रहे हो ना, तो ओरिजिन जीरो कॉमा जीरो आपका क्या बन जाएगा एच कॉमा के, तो उस दौरान एक्स और वाई इस तरीके से अपडेट हो जाएंगे और ये आपके उस hyperbola की इक्वेशन होगी। कोई तकलीफ? लेकिन सर अगर ये आपके नए hyperbola की इक्वेशन है तो इस बार चीज़ें कैसे हो रही होंगी, ज़रा इस बारे में बात कर लेते हैं। तो ध्यान से देखना, अगर अब जो ये लाइन है, अब जो ये लाइन है, बस एक बात बताओ, अब जो आपका मान लो मैं वही सिनेरियो लेता हूँ कि सर ये है मान लो कॉन्जुगेट एक्सिस जो कि वाई एक्सिस के पैरेलल है और ये है आपका ट्रांसवर्स एक्सिस जो कि आपका एक्स एक्सिस के पैरेलल है। एक बात बताओ, ये जो पॉइंट है ये सेंटर है और जो कि अब एच कॉमा के है, है ना, जो कि अब एच कॉमा के है। तो एक छोटी सी बात का जवाब दीजिए सर, इस hyperbola में जिसकी इक्वेशन आप लिख रहे हो क्या, x square upon, I am really sorry, x square नहीं, एक्स माइनस एच का whole square upon a square upon y minus k का whole square upon b square is equal to one. तो गौर से सुनिएगा, सिंपल सी बात मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ, ज़रा दिमाग लगाइए और ये बताइए डायरेक्ट्रिक्स कहाँ जाएगी। सर डायरेक्ट्रिक्स से पहले एक छोटी सी बात और, अभी आप मुझे ट्रांसवर्स एक्सिस और कॉन्जुगेट एक्सिस बताओ, आप सोच के बताओ। सर ट्रांसवर्स एक्सिस में कोई विशेष फर्क नहीं आ रहा है, ये है आपकी लाइन। अब ये लाइन क्या है सर, ये एक्स एक्सिस के पैरेलल है और ये किस पॉइंट से पास हो रही है, ये एच कॉमा के से पास हो रही है, यानी ओरिजिन से वाई एक्सिस पर ये के डिस्टेंस पर है, मतलब के या तो ऊपर हो गया नीचे, जो भी होगा के पॉजिटिव नेगेटिव। तो शैल आई से इस लाइन की जो इक्वेशन होगी वो होगी y is equal to what, k।
आई होप आप मेरी इस बात से सहमत हैं। और इस लाइन की इक्वेशन जो कि आपकी वाई एक्सिस के पैरेलल, इसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी सर? ये हो जाएगी x is equal to h। कोई तकलीफ, कोई डाउट, कोई इशू, कोई कंसर्न नहीं होना चाहिए। ये रहा आपका ट्रांसवर्स एक्सिस, यानी इसी पर, इसी पर आपके कौन दो लाई करेंगे, फोकाई भी और वर्टाइसेस भी। चलो मैं थोड़ा डायरेक्ट्रिक्स के साथ आपका डिस्कशन कंटिन्यू करना चाह रहा हूँ, गौर से सुनिएगा। सर अगर ये आपकी पहली डायरेक्ट्रिक्स है जो कि आप कह रहे हो किसके पैरेलल है, जो कि पैरेलल है आपके किसके, इस कॉन्जुगेट एक्सिस के, तो ये तय बात है कि जो दूसरी डायरेक्ट्रिक्स है वो कहीं यहाँ रही होगी। क्या आप इस बात से सहमत हैं? अब अगर मैं आपसे पूछूं, बड़ी साधारण सुलझी हुई आसान सी बात, सोच के बताइएगा कि सर ये रहा hyperbola, है ना, समझने के लिए बना लेते हैं कि ये रहा अगर आपका hyperbola ये, और इसी तरीके से मैंने hyperbola यहाँ पर भी बना लिया कुछ ये। अब गौर से सुनना, काम की बात है। एक बात बताओ सर, बड़ी सिंपल सी बात है, सेंटर से, सेंटर से ए अपॉन ई डिस्टेंस, इसमें ए तो ए है, इसेंट्रिसिटी भी फिक्स्ड है, इसेंट्रिसिटी क्या रहने वाली है, इसेंट्रिसिटी में भी कोई खास बदलाव नहीं आ रहा है ना, वो वही है, E square is equal to one plus B square upon A square. हमने ये जाना था जीरो कॉमा जीरो से ये ए अपॉन ई डिस्टेंस इस तरफ और minus A upon E distance इस तरफ शिफ्ट होती थी चीज़ें, बट अब आपका ये जो इक्वेशन रहा करती थी ये रहा करती थी x is equal to A upon E, लेकिन इस बार x x नहीं है ना, x क्या है, x माइनस एच है। आई होप आप मेरी बात समझ पा रहे हो। तो टेक्निकली जो ये वाली आपकी डायरेक्ट्रिक्स होगी इसकी इक्वेशन क्या होगी सर, इसकी इक्वेशन होगी x is equal to h plus A upon E. I hope आप समझ पा रहे हो उस बात को। और इसी तरीके से ये क्या होगा, x minus h is equal to minus A upon E, यानी x is equal to what, minus of h plus A upon E. क्या आप मेरी बात से सहमत हैं? क्या आपको ये दोनों बातें एक्सेप्टेबल लग रही हैं? क्या ये बातें आपको समझ आ रही हैं? हमने कुछ नहीं किया h कॉमा के से। अब आपका y कोऑर्डिनेट फिक्स्ड है के यहाँ पर इस ट्रांसवर्स एक्सिस पर, तो मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर पैरेलल चल ही रहे हो y एक्सिस के यानी कॉन्जुगेट एक्सिस के फिलहाल, तो a अपॉन ई डिस्टेंस इधर जाना है यानी प्लस कर देना, और a अपॉन डी डिस्टेंस इधर आना तो माइनस कर देना, बस इतनी सी बात मैं आपसे कह रहा हूँ। तो क्या सबसे पहले तो आपको डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन समझ आई जो कि टेक्निकली आपके कॉन्जुगेट एक्सिस के पैरेलल होती है। अच्छा सर एक बात बताओ, वर्टेक्स को लेके क्या ख्याल है? आई होप आप में से कोई भी ये नहीं कह रहा है कि ये ए कॉमा जीरो और माइनस ए कॉमा जीरो होगी, नहीं ये तो गड़बड़ है सर। लेकिन वर्टेक्स में जीरो की जगह क्या आ जाने वाला है? अच्छा देखो, जब ओरिजिन रहा करता था आपका जीरो कॉमा जीरो सेंटर, तो आपकी वर्टेक्स क्या रहती थी, ए कॉमा जीरो, लेकिन अब वाई वाई नहीं, वाई वाई माइनस के है, तो अगर इसका वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता था उस केस में, तो वो अब है y minus k is equal to, यानी वाई की वैल्यू कितनी है के। सर ऐसा घुमा के क्यों सोच रहे हो आप, इसको आसानी से क्यों नहीं कह दे रहे हो कि सर सीधी सीधी बात है, ये y is equal to k line पर लाई कर रहा है ना, तो इसमें इस पर लाई करने वाले किसी भी पॉइंट के y कोऑर्डिनेट की वैल्यू क्या होगी के। हाँ सर ये तो तय बात है, ये तो तय बात है, लेकिन मेरा आपसे पूछना है इसका x कोऑर्डिनेट क्या होगा। आप सोच के देखो, ये है एच, अब एच से अगर मैं ए डिस्टेंस यहाँ आया तो ये क्या हो गया, एच प्लस ए, और अगर एच से मैं ए डिस्टेंस इधर आया तो ये कितना हो जाएगा, एच माइनस ए, और ये क्या हो जाएंगे भाई आपके वर्टेक्स, यानी दोनों वर्टाइसेस के कोऑर्डिनेट। कोई तकलीफ? I think चीज़ें आसान हैं, अगर अभी तक आपको कोई डाउट नहीं है तो। मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ फोकस को लेके क्या ओपिनियन है? सर फोकस भी बना ही लेंगे। फोकस में सॉर्टेड सी बात है, ये होता था ए ई कॉमा जीरो जब सेंटर जीरो कॉमा जीरो होता था, लेकिन इस बार ए ई तो ढूंढ लेंगे, लेकिन वाई कोऑर्डिनेट शैल से जीरो ना होकर के रहेगा। इस फोकस का भी वाई कोऑर्डिनेट जीरो ना होकर के रहेगा। अब सुनना, हमने ये जाना है ये डिस्टेंस ए ई होती है तो एच से ए ई डिस्टेंस इधर आना मतलब क्या, एच प्लस ए ई, और एच से ए ई डिस्टेंस इधर आना मतलब क्या, एच माइनस ए ई। बस इतनी सी बात है, इसमें कौन सा नया हमने काम कर लिया। आपको ये बात आराम से समझ आनी चाहिए कि अभी भी आप समझ के देखो ये डिस्टेंस कितनी है, ये डिस्टेंस कितनी है भाई, सोच के बताओ, एच माइनस ए। ये डिस्टेंस कितनी है, एच प्लस ए। आप मेरी बात समझ पा रहे हो? नहीं, ध्यान से सुनना, ये डिस्टेंस एच प्लस ए नहीं है, ये डिस्टेंस है ए, क्योंकि एच से ए आगे गए आप और यहाँ पर एच से ए पीछे गए। तो अभी भी ये बात तय है कि जो आपका ट्रांसवर्स एक्सिस है उसकी लेंथ कितनी आनी तय है, टू ए। I hope आप इस बात से एग्री करते हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि अगर मैंने आपसे पूछा होता जो कॉन्जुगेट एक्सिस है उसकी लेंथ भी अगर मैं पूछता तो कहीं ना कहीं आपको पॉइंट्स मिल रहे होते, और अगर आप उस कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ निकालें, अगर आप उस कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ निकालें तो वो भी कितनी आनी तय है, ध्यान से देखो, वो भी आपकी वही टू बी आनी तय है। क्या आप ये दोनों बातें समझ पाए? अब क्या, अब सुनना ध्यान से, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या होगी सर? कुछ नहीं बदला है, आप मेरा यकीन करिए, लेटस रेक्टम भी वही है, मतलब ऑल्दो उसके एक्सट्रीमिटीज के कोऑर्डिनेट्स बदलेंगे पर अभी भी वो लेंथ वही है। आप समझ के देखना, यहाँ से जब ऊपर जाओगे तो वो B square upon A length ही है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ उसके कोऑर्डिनेट्स ही हैं, पर लेंथ वही है, और यहाँ भी बी स्क्वायर अपॉन ए है। तो अभी भी अगर आपसे कोई पूछता है लेटस रेक्टम की लेंथ, अगर आपसे कोई पूछता है लेटस रेक्टम की लेंथ, तो आप कहेंगे उसे क्या भाई, two B square upon A. So in case if somebody asks you the length of this, तो वो ये आपकी two B square upon A, मतलब लेंथ की मैं बात कर रहा हूँ, है ना, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। तो मेजरली ये, ये और ये चीज़ नहीं होंगी, बस कोऑर्डिनेट वाइज चीज़ें बदल जाएंगी जो आप आराम से मेरे ख्याल से अपना नॉर्मल कॉमन सेंस यूज़ करके निकाल सकते हो। कोई खास विशेष एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ेंगे हमें इस बार। ये वही सारी बातें। कुछ और इसके अलावा अगर आपको जानना है, पूछना है तो बताएं, मैं बता दूंगा। I think इसके अलावा कोई खास बात बचती नहीं है, तो फटाफट चेक कर लेते हैं उनका क्या कहना है। उन्होंने भी शायद वही सारी चीज़ें कही हैं आपकी, वही सब चीज़ें आपको उनने कहकर समझाई हैं, है ना। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। इसेंट्रिसिटी से लेकर हर एक चीज़ हम डिस्कस कर लेते हैं, ध्यान से देखना भाई।
उन्होंने कंक्लूड किया है कि सेंटर अगर एच कॉमा के हो तो आपकी इसेंट्रिसिटी में तो बी और ए के साथ यही रिलेशन रहेगा, लेकिन फोकाई जो होंगी वो हम अभी डिस्कस करते आए हैं, एच से ए ई डिस्टेंस आगे और पीछे शिफ्ट होना है, वाई कोऑर्डिनेट के फिक्स हो जाएगा। दूसरी बात, डायरेक्ट्रिक्स वही बात, एच से ए अपॉन ई डिस्टेंस आगे और पीछे शिफ्ट होना है, तो इस तरीके से इक्वेशन आ जाएगी और ये आपके hyperbola की इक्वेशन है। लेकिन अब अगर hyperbola आपका ये वाला होता, ये कौन सा hyperbola याद करिए, अगर इस hyperbola में उसने क्या बदलाव किया, उसने इस बार जो hyperbola बनाया है वो है x minus h square upon a square minus y minus k square upon b square को वन ना रखते हुए माइनस वन। तो आप समझ गए क्या गड़बड़ हो रही है? गड़बड़ कुछ नहीं हो रही है, बस अब उसने बदल दी हैं चीज़ें। अब उसने आपका कॉन्जुगेट hyperbola ले लिया है, मतलब जो आपका ट्रांसवर्स एक्सेस है वो आप कॉन्जुगेट एक्सेस है, और जो आपका कॉन्जुगेट एक्सेस हुआ करता था वो आपका ट्रांसवर्स एक्सेस है। क्या आप मेरी इस बात से सहमत हैं? यानी कि सिंपल सा फ़र्क आने वाला है सर, गौर से सुनिएगा कि अगर ये एक डायरेक्ट्रिक्स है, अगर ये एक डायरेक्ट्रिक्स है तो दूसरी डायरेक्ट्रिक्स कहाँ तय होना रहेगी, यहाँ पर कहीं वो दूसरी डायरेक्ट्रिक्स बननी तय है। अच्छा, इस बार क्या हो रहा है सर, अभी बाय द वे ये आपका ओरिजिन नहीं है, है ना, ये आपका कोई पॉइंट है एच कॉमा के, और यहाँ पर इस बार ये लाइन अभी भी वही है क्या, y is equals to k, और ये लाइन अभी भी तय है क्या, x is equals to h, क्योंकि x और y axis के पैरेलल दो लाइन्स हैं। पर इस बार फ़र्क ये आया है, अगर आप इस इक्वेशन को ध्यान से देखें तो ये आपका ट्रांसवर्स एक्सिस ना होते हुए क्या बन गया है, कॉन्जुगेट एक्सिस, और ये आपका कॉन्जुगेट एक्सिस ना रहते हुए क्या बन चुका है, ट्रांसवर्स एक्सिस। क्या आप सब ये बात तो समझ ही पा रहे हो? आप सर hyperbola में कैसे चीज़ें बदलेंगी? मेरे ख्याल से अब आपका एक अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हो चुकी है और आप जानते हैं कि चीज़ें कैसे बिहेव करेंगी। जैसे अगर मैं एक hyperbola बनाऊँ यहाँ पर, तो एक तो ये बन जा रहा है, है ना, और इसी तरीके से आप यहाँ पर ये बना ले रहे हो। कोई तकलीफ तो नहीं, बहुत सिमेट्रिकली वो ना दिख रहा हो बनता हो, पर फिर भी आप मेरी यकीन है बात समझ पाएंगे। गौर से सुनिएगा। अच्छा बताओ यहाँ पर एसेंट्रिसिटी कैसे निकलेगी? सर एसेंट्रिसिटी को लेके ओपिनियन सॉर्टेड है, e square will be one plus b square upon a square के बजाय अब क्या होगा, वो होगा a square upon b square. I hope you all agree with that, क्योंकि इस बार अगर मैं आपसे बात करूं, सोच के बताओ, सिंपल सी बात है, हम ये तो जानते हैं कि डायरेक्ट्रिक्स कॉन्जुगेट एक्सिस पैरेलल होते हैं, बिल्कुल सही बात है। एक बात बताओ, अगर ये y is equals to k है तो आप कहते हो b अपॉन ई डिस्टेंस ऊपर और b अपॉन ई डिस्टेंस नीचे जाओ, यानी k से, तो y is equal to k plus b upon e, ये डायरेक्ट्रिक्स हो जाएगी, और y is equal to k minus b upon e आपकी ये वाली डायरेक्ट्रिक्स हो जाएगी। क्या आप ये बात समझ पाए? सर वर्टाइसेस को लेकर क्या ओपिनियन है? I think sorted है कहानी। इस बार क्या होगा, b डिस्टेंस आपका ऊपर जाना है और b डिस्टेंस नीचे जाना है, तो सीधी सीधी सी बात है, ये एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर एक लाइन है, यानी वाई एक्सिस के पैरेलल, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट रहना फिक्स्ड है, मतलब इसमें वर्टेक्स होगी, फोकाई होंगी, इन सब के जो एक्स कोऑर्डिनेट होंगे वो फिक्स होंगे, मतलब इसका भी जब एक्स कोऑर्डिनेट ढूंढेंगे तो एच होगा, इसका भी एक्स कोऑर्डिनेट एच तय होगा, ये तो एच है ही, इसका भी एक्स कोऑर्डिनेट एच होगा और इसका भी एक्स कोऑर्डिनेट एच होगा, लेकिन वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, सुनते जाइए ध्यान से। अगर मैं आपसे पूछूं इस, इस वर्टेक्स का, तो ये टेक्निकली आपका ये बी से मुझे हेल्प मिल रही है कि सर ये डिस्टेंस बी है, ये डिस्टेंस कितनी है भाई, आई होप आप समझ पा रहे हो, ये जो डिस्टेंस है, है ना, ये डिस्टेंस बी है, तो टोटल आपका इस बार जो मेजर एक्सेस है, जो ट्रांसवर्स एक्सेस है या जिसे आप फोकल एक्सेस कह लें, उसकी लेंथ कितनी होगी टू बी, है ना, और ये लेंथ कितनी है बी, तो के से बी डिस्टेंस ऊपर जाना यानी ये कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा के प्लस बी, और यहाँ पर के से बी डिस्टेंस नीचे आना यानी कोऑर्डिनेट कितना होगा के माइनस बी। एक और बात, इसेंट्रिसिटी तो आप इस फॉर्मूले से निकाल ही लेंगे, और इस बार जो आपकी क्या होती है भाई फोकस होंगी, यानी दोनों फोकाई के कोऑर्डिनेट्स होंगे वो बी ई डिस्टेंस ऊपर और बी ई डिस्टेंस नीचे, किससे, के से, तो ये डिस्टेंस क्या होगी के प्लस बी ई, और ये डिस्टेंस कितनी होगी के माइनस बी। बशर्ते आपको ये बात याद रहे, इसेंट्रिसिटी के फॉर्मूले में इस बार A square upon B square आएगा, और इनकेस अगर मुझसे माइनर एक्सिस इस वाले, यानी अभी फिलहाल इसे हम क्या कहेंगे कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ पूछी जाए तो मैं इसे कहूँगा टू ए। इसमें कोई ऐसी बात जो आपको नहीं समझ आ रही, जो नहीं पता चल रही है, जो आप क्रैक नहीं कर पा रहे हो, आई थिंक सर अब तो ये सारी बातें हम जानते हैं, ये हर एक चीज़ हमने निकालना सीखी है। इनको देख के कंफ्यूज तो नहीं हो रहे हो आप लोग? क्या अब आपकी एक अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हो चुकी है हर एक चीज़ को लेकर और आप आसानी से सोच पाते हो हर एक चीज़? मेरा मानना है अब आपको एक अच्छी कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हुई है हर एक चीज़ की। यही सारी बातें उन्होंने यहाँ पर लिखकर आपको समझाने की कोशिश की है, जो कि यहाँ पर आपको दिखाई जा रही थी कि अगर ये इस तरह का होता तो आप किस तरीके से चीज़ें बिहेव करती और इस तरीके से आप चीज़ें निकाल रहे होते, जो एक वही डिस्कशन का रिवीजन है जो हमने किया है। आई होप ये सारी बातें जस्ट अभी हमने डिस्कस की हैं, तो इनको लेकर तो कोई कन्फ्यूजन नहीं है, इस शेप इस फिगर को लेकर कोई डाउट नहीं है। क्या यहाँ तक चीज़ें सॉर्टेड हैं, यहाँ तक चीज़ें स्मूथ हैं? मेरा मानना है अगर ये अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हुई है तो हम आगे बढ़ेंगे और अब नेक्स्ट लेक्चर में इसके क्वेश्चंस के साथ इसकी अंडरस्टैंडिंग को कॉम्प्रहेंड करेंगे। यानी कि क्या जो हमने डिस्कशन किया है कि ओरिजिन से एच कॉमा के पर अगर आप ले आओ तो चीज़ें कैसे बिहेव करती हैं, उस डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। ये हम iit jee mains और jee advanced मैथमेटिक्स की आपको तैयारी करवा रहे हैं सेंगेज मैथमेटिक्स बुक के थ्रू। बहुत कॉम्प्रहेंसिवली डिटेल्ड मैनर में हम ये तैयारी कर रहे हैं और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये तैयारी कर रहे हैं। हम किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक क्वालिटी ऑनलाइन एजुकेशन देते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स के लिए टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके लिए गेट नोट्स आपको एक लिंक दिखाई देगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ क्लिक करना होगा। With that let's call it a day here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much.